जो सौ सालों में नहीं हो पाया वो kuldeep yadav ने कर दिखाया।
धर्मशाला में kuldeep yadav ने चटकाई 5 विकेटें, यानी कि फाइवर ले लिया है kuldeep yadav ने धर्मशाला में, जहां पर एक्सपेक्टेशंस थी कि पेसर्स डोमिनेट करने वाले हैं, वहां पर kuldeep yadav ने 5 Wicket चटकाई और श्वेता पांचों की पांचों क्रूशियल विकेट, जिसमें से एक कप्तान की भी विकेट्स है। टॉप ऑर्डर पूरा पूरा kuldeep yadav ने सिंगल हैंडेडली वापस पवेलियन भेज दिया और बहुत कमाल की यहाँ पे बॉलिंग करी है kuldeep yadav ने। साथ ही साथ 100 सालों में जो रिकॉर्ड कभी नहीं बना वो रिकॉर्ड यहाँ पे kuldeep yadav ने अपने नाम कर लिया है।
बिल्कुल, बहुत सारे बड़े-बड़े Records बनाए हैं kuldeep yadav ने, बहुत सारे बड़े-बड़े Records तोड़े। किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि kuldeep yadav आएंगे और kuldeep yadav मतलब लेकर जाएंगे Wicket. सब अश्विन से उम्मीद कर रहे थे कि वो फाइफर लेकर जाएंगे, बुमराह से उम्मीद कर रहे थे वो फाइफर लेकर जाएंगे, लेकिन इंग्लैंड के सामने kuldeep yadav out of the syllabus आ गए, जिनका जवाब इंग्लैंड के बल्लेबाजों के पास बिल्कुल भी नहीं था।
बिल्कुल बिल्कुल, और ऐसे में एक तरफ जहां पे ओपनिंग पेयर बहुत बढ़िया बैटिंग कर रहा था, पर्टिकुलरली पेसर्स के आगे, क्योंकि धर्मशाला के पिच में हम जानते हैं स्विंग वाली पिच माना जाता है इस पिच को कि भाई पेसर्स डोमिनेट करते हैं, लेकिन सामने से क्रॉली बहुत बढ़िया बैटिंग कर रहे थे, डकेट बहुत बढ़िया साथ निभा रहे थे और वहां पे सवाल ये था आखिर ब्रेक थ्रू कौन दिलवाएगा और इतना कमाल का ब्रेक थ्रू दिलवाया।
हम्म।
क्रॉली की भी विकेट, डकेट की भी विकेट और साथ ही साथ यहाँ पे ओली पॉप की भी विकेट, फिर बेयरस्टो और कप्तान बेन स्टोक्स, इन दोनों को भी वहां पे kuldeep yadav ने वापस पवेलियन भेजा। मतलब आधी विकेट्स यहाँ पे kuldeep yadav लेके गए हैं। डोमिनेशन दिखाई है kuldeep yadav ने, साथ ही साथ वो जो रिकॉर्ड है जो सौ, सौ सालों में नहीं बना पाया कोई, वो भी kuldeep yadav ने अपने नाम करा है। और वो रिकॉर्ड है कि 50 Wicket पूरी करना सबसे कम बॉलों में, मात्र 1871 बॉल्स में kuldeep yadav ने अपनी 50 Wicket जो है पूरी कर ली है और बहुत कमाल का इनका टेस्ट करियर रहा है। और पर्टिकुलरली इस टेस्ट में भी विकेट टेकिंग ऑप्शंस के लिए लाया गया था इन्हें। अगर आप देखेंगे टेस्ट में kuldeep yadav का वो जो करियर रहा है तो 12 मैचेस खेले हैं, 51 विकेट्स चटका चुके हैं मात्र 12 मैचेस में। बेस्ट बॉलिंग फिगर इनका पांच, best bowling figure in an innings है 5 Wicket 40 रन और best bowling in a match है 8 Wicket 113 रन और इकोनॉमी है 3.43 की।
बिल्कुल, बहुत ही ज़्यादा अच्छी गेंदबाजी करी और आपको बता दें कि इंडिया की तरफ से सत्रहवें ऐसे बॉलर बन गए जिन्होंने सबसे ज़्यादा विकेट्स लिए। बहुत बड़ी हिस्ट्री क्रिएट करी kuldeep yadav ने, बहुत अच्छी गेंदबाजी आज के मुकाबले में 5 Wicket लेकर गए और इनके गेंदबाजी की वजह से ही इंग्लैंड पूरे एक दिन तक टिक कर बल्लेबाजी नहीं कर पाई, क्योंकि स्टार्टिंग जिस तरीके की ओपनिंग प्लेयर ने दिखाया था, इंटेंट दिखाया था, बल्लेबाजी करते थे बेन डकेट और जैक क्रॉली, लेकिन जैक क्रॉली को भी इन्होंने ही आउट किया, उसके बेन डकेट की विकेट इन्होंने ही ली। स्टार्टिंग जो 3-4 विकेट गिरी थी वो kuldeep yadav ने ही ली थी, तो कहीं ना कहीं ब्रेक थ्रू जो था वो kuldeep yadav ने ही दिलाया।
बिल्कुल बिल्कुल, और कहीं ना कहीं इंग्लैंड टीम को बहुत बड़ा झटका भी दिया क्योंकि पूरा टॉप ऑर्डर kuldeep yadav ने सिंगल हैंडेडली वापस पवेलियन भेज दिया। और श्वेता, उससे भी इंपॉर्टेंट बात यह है कि कप्तान रोहित शर्मा ने इन पर भरोसा दिखाया। भाई रविचंद्र अश्विन, उनके पास इतने मैचेस, सौवा मुकाबला खेल रहे हैं तो 99 मैचेस का एक्सपीरियंस इस मुकाबले में लेकर आ रहे थे। रविंद्र जडेजा कमाल की फॉर्म में है, उन सबके ऊपर यहाँ पे kuldeep yadav को बॉल थमाई। वो जो स्पेल पेसर स्पेल था, उस स्पेल के बाद क्योंकि पेसर्स कुछ खासा प्रदर्शन नहीं दिखा पाए, लेकिन फिर kuldeep yadav ने वो विकेट चटका के अपनी जो है अहमियत वो भी प्रूव कर दी और सारी क्रूशियल विकेट्स है। और एक ऐसी विकेट पर जहां पर स्पिनर्स के लिए इतनी विकेट ये जानी नहीं जाती है, लेकिन इस मैच में पर्टिकुलरली जहां पे इंग्लैंड टीम ने शुरुआत बहुत कमाल की करी थी और ये मैच पर्टिकुलरली श्वेता इंग्लैंड टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन वहां पे kuldeep yadav ने सपने चूर चूर कर दिए इस पांचवें मुकाबले में धर्मशाला में, जहां पर इंग्लैंड की टीम सोच के आई थी कि बढ़िया कमबैक करेंगे, एटलीस्ट एक मैच तो रिस्पेक्ट वाला जीत के जाएंगे, क्योंकि सीरीज में फिर ये दूसरा हो जाता। लेकिन kuldeep yadav ने एक ना सुनी और फाइवर के चलते, जैसा कि श्वेता ने बताया, kuldeep yadav के फाइवर के चलते एक दिन भी बैटिंग पूरी नहीं कर पाई इंग्लैंड की टीम।
बिल्कुल, अब इंग्लैंड बहुत ज़्यादा बैकफुट पर आ गई क्योंकि 250-300 रन भी इनसे नहीं बन पाए पहले इनिंग में, जहां क्योंकि धर्मशाला की पिच ऐसी होती है जहां माना जाता है कि भाई कम से कम आप 300 350 रन तो बना सकते हो, क्योंकि जितनी आपको गेंदबाजों को हेल्प मिलती है, जितनी पेसर्स को यहाँ पे हेल्प मिलती है, उतनी ही ज़्यादा हेल्प बल्लेबाजों को मिलती है।
बिल्कुल।
बैटिंग पिच आपकी होती है, लेकिन यहाँ पे बल्लेबाजी नहीं हो पाई क्योंकि आज भी हमने देखा कि स्पिनर्स ही हावी रहे, पेसर्स को एक विकेट भी नहीं मिला। जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज सब विकेटलेस गए। वहीं kuldeep yadav 5 Wicket लेकर गए, जडेजा भी एक विकेट चटकाई। उसके बाद अश्विन ने लोअर ऑर्डर को तो अब ये कह सकते हैं कि अश्विन ने ही समेट दिया वहां पे, तो पूरी तरीके से स्पिनर्स का बोलबाला हमें देखने को मिला।
बिल्कुल। बिल्कुल, और कहीं ना कहीं श्वेता अब टेस्ट टीम में kuldeep yadav की जगह फिक्स हो चुकी है।
हम्म।
ऑब्वियसली स्टैंडर्ड्स बहुत हाई थे, रविंद्र जडेजा बैटिंग बहुत कमाल की करते हैं, बॉलिंग बहुत कमाल की करते हैं, अश्विन बैटिंग में साथ भी निभा सकते हैं, रन्स भी मार सकते हैं। लेकिन अब जब आप स्पिनर की बात करते हैं तो बात वही आती है कि भाई बैटिंग क्या ये खिलाड़ी कर सकता है, क्या ये आपको क्रूशियल टाइम पर विकेट्स ला के देख सकता, दे सकता है। और इस इंडिया वर्सेस इंग्लैंड सीरीज में kuldeep yadav ने सभी बॉक्सेस पर टिक लगाया है, बैटिंग भी करके दिखाई है, अच्छा वहां पे टिक कर दिखाया एटलीस्ट कि हाँ भाई मैं टिक सकता हूं, साथ दे सकता हूं।
हम्म।
साथ ही साथ बॉलिंग में उनका कमाल जो है जारी है। बाकी आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए toofan sports. Like share subscribe toofan sports.
Toofan sports.